नमस्कार स्वागत्चे आपनू होचु आपनी साथे धरा बहराशने आज सुधी एक असाध्य रोग मारवामा आवतु हतु परंदु विग्णार्म थायला विकास औने आधुनीक चीकित्सा पदती ना लिधे अज विशेचे चिला पचास पचास वर्चुदी प्रैक्टिस करी रहला एवा निश्नांत प्रविन सुना साथे खास वाचीत करी अमारा सहयोगी जिगर देवानी ये तिना पर एक नजर करी शू नमस्कार दोस्तों मैं जिगर देवानी आपका स्वागत करता हूं इंडिया निउस की अमरी खास पेशकस में जोसो जिस प्रकार से बिमारिया बढ़ती जा रहे हैं उतनी ही दिक्कत लोगों की बढ़ती जाती है वातावन आजकल का बदलाव में है और कही ना कही हर इस इंसान को लग जाती है कही ना कही अपने आप से अलग महसूस करता है क्योंकि बहरापन की बिवारी की बज़े से न तो वो ठीक से सून पाता है और उसी की बज़े से बाकी के कारे में भी उनका मन नहीं लगता है लेकिन डरने की कोई संभाव नहीं इसी बिमारी को मुझे बहुत ही गौरव और सम्मान का अनुबह हो रहा है आज इंडिया न्यूज के सामने इंटर्व्यू देते विए बताते विए अपनी बात संसार की बहुत बड़ी समश्या का बंत हो चुका है वो कान में सुनने की समझने की और पहरेपन की मनुष्य जाती का जब से अभ्यूद है हुआ है तब से कान की समश्याई तो रही थी पहले कम रही होगी अब ज़्यादा है बहरापन तो मुझे याद है मैं बहुत बचमेन में तब भी गाओं में बहरे गुंगे होते थे पर अज बहुत ज़्यादा बढ़ गए है आज क्या हो गया टीवी आ गई है वीडियो आ गए है कुछ मोबाइल आ गए है कुछ पॉलूशन हो गया है कुछ दबाईयां आ ग आ गई है जो मनुश्य पर हावी होती जा रही है और वह पांचवी इंद्री जो करमें जो है पांचवी इंद्री हमारी कर्ण इंद्री उसको डिस्टरब करती जाती है बहरापन एक अलग सब्जेक्ट है बिल्कुल completely deafness और कम सुनना एक अलग सब्जेक्ट है और उसके बा पाना समझ पाना अलग सब्जेक्ट है और ये बात आपको अश्चरिय होगी कि मनुष्य जाती का जब से अभ्युदाई हुआ है तब से इसके प्रॉब्लेम बहुत बहुंकर थी और ये इसको नॉन क्योरेबल डिजीज में डाल दिया गया था कि इसका कोई क्योर नहीं है इ पचास फर्स के पहले से मुझे तो लगता है मुझे जन्म से इंटुईशन होने लगा था बड़ा हुआ मेरी को डॉक्टर्स नहीं मुझे कैसी घूटी दी होगी मुझे मालूम पड़ गया कि बहरापन और कान के बहरापन और कान के रोग क्योरेबल है और उसके लिए बह और मेरा मानना यह है कि लगभग केस फिल नहीं होते हैं आप आश्चारे के जन्म का बहराप्यक्ति सुन सकता है मेरे पास में आते हैं कि सर महरो बालक जन्म थी बहरोचे मटी ते से कांड के उँज जया गई ती वहां डॉक्टर ने यह कहा कि जमें सुनाई नहीं देगा बहरा मुंगा हो चुका है और इसलिए बैचारा सुन नहीं पा रहा है तो मैंने का एक घंटे में सुन पाएगा तो बोले क्या बात करते हैं सर और मुझे ऐसा लगता है कि वो लोग मुझे संसे की दर्शनी से दिखते हैं हम बहुत सम्झाने की चिस्टा करते हैं आप चिं अरे हुआ क्या कि मेरे ये करीबन हजारों की संख्या में वीडियो डालने के बावजूद एक सरकारी एजंसे ने मुझे लिखा कि क्या प्रमान है कि ये वीडियो सत्य है बनाएं मैं नहीं है और मैंने का वहिया एक दो वीडियो बन सकते हैं पता जार वीडियो कैसे बनें दोटा है कान में डालने के दवाई होती है फिर मैंने काम करते करते हैं सोचा कि या साइंस एंट टेक्नलोजी पूरी बदल चुकी है मैंने दुनिया में एक नया विक्रम इस्थापित कर दिया है तो क्यों ने उसको और व्यवस्थित किया जाए तो मेरा जन्म सिद्ध दिका होमिओपया थी तो मैंने कुछ होमिओपथी डॉक्टर सायर किए तयार की बच्चों को तयार किया पूछा पढ़ाया और इस वीशे में और तयार किया उनको मैंने का। होमिओपथी दंग से भी साथ में दवाई यहां कि जिससे कान में सडान है तौ आप मेटाओ बैराप ऐसा है कि जब मैं कहता हूँ कि पूरा विज्ञान और टेक्नोलोजी बदल चुकी है आप विश्वास करिए नसे सूख जाने से आयवाकान का तमाम प्रकार का बहरापन बिना मशीन बिना ओपरेशन के बहुत बढ़िया से ठीक किया जा सकता है सुनने की क्षमताइं बढ़ा के होते हैं मा के घर्ब से मा के घर्ब से पानी घुम जाने से जन्म के बाद में डॉक्टरों द्वारा पेटी में रखने से सर्दी लगने से खुद के केमिकल चेंजेस से अन्य कारणों से अज्यात कारणों होते हैं उसमें पर या रास्चेरिय की बात तो यह है कि यह सारे है तो देल्किस और लग ए सारे खेल तो अलग अलग से बतायंगे पर तो हमारा तो एकी प्रोसेस सब को कैसे ठीक हर रहाए है। इसका मतलब रोग है इन है तो बड़ा ये बात यह बीपरशना खड़ा हो जाता है रोग नहीं तो बाखी लोग कैसे भोग रहे हैं तो मैंने क् यह राजस्थान के अंदर सांती स्कूल में डेफंडम स्कूल के अंदर एक प्रोग्राम किया, मैंने उन्होंने बुलाया था मुझे प्रोग्राम के लिए चार शे बच्चों के ऊपर, पर उनको मालूम पढ़ा अथंटिसिटी के लिए तो उन्होंने उस समय की टीवी कुछ कारी थे, कुछ कॉंग्रेसी थे, कुछ भाजब वाले थे और वाताओं इतना स्तिवर मना दे गया कि डेड़ सो बच्चों को कैसे ठीक करेगा, तो हमने उसके कायन में दभाई डाली, बच्चों को सुनवाया, बुलवाया, और ओम बुलवाया, और यहां तक कि उनक में देश में अलग-अलग भाज़ों में चलाया, वो आयत इसलिए कि इसका प्रतिवरोद करने के लिए, पर जो कि सारे के सारे बच्चे सुन रहे तो बड़े खुश हो गए, वहां का वाताओं इतना तिवर था, उस समय सुनने का, लोगों का, समदने का, पूरा दिन मुझे बुलाना चाहिए, मेरा काम है, मैं उसके पैसे नहीं लूँगा, फ्री करता हूँ, पर ऐसा ही है, वहां पर भी प्रोफेशनलिजम जादा है, फिर अपनी सब्जेक पर आ जाते है, जर्म का बहरापन मिठ सकता है, बीच में किसी कारण से आयावा बहरापन मिठ सकत है, अच्या, कम सुनना ठीक हो सकता है, उम्र के कान सायवा बहरापन ठीक, अभी मेरे पास में नया एक बहुत बढ़िया प्रियोग आया था, ऐसे तो मैंने कई प्रियोगे हैं पर नया तादा बहुत बढ़िया था, तो मैं जर्म के बहरों की टीटमेंट कर रहा था, उन्होंने सोवर्स का आदमी कैसे चलता हो, कलपना करिये, हिम्मत करके आए, वो शंक्त थे, उन्होंने का एक मैंजी सुनना है, समझना है, और मशीन लगी थी, मशीन में नहीं चाले थी, मैंने का दादा मशीन में निकल जाएगी और सुन पाओगे, अश्चरी हो रहा था पर वो एक घंटे के परितन से सुनने लगें, और उन्होंने बहुती बड़ी आशिरवात दिये, और वहां भी मेडिया ने इसको बहुत बड़ी आशिरवात दिया, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि मेरी बात में कोई अविश्वास ने करें, ये प्रोग्रम बिल्कु सत्य ह सरल है, सीधा है, बहरापन मिठ सकता है, सुनने के ख्शंताय बढ़ सकती है और पूर का पूरा training program हो सकता है ब्रकुल, जिस प्रकार से आपने बता है कि अलगलग प्रकार से बहरापन आता है, कभी गरब से कभी बच्पन से कभी accidental होता है कभी बड़ा होके होता है, तो कभी कोई रिजन ही नहीं मिलता है तो इन सब की treatment एक ही प्रकार से आप करते हो या अलगले एक treatment देखी मूल तो मेरी एक research medicine है और वो मैंने उसका patent trademark लिया है उसका प्रियोग करते हैं परन्त उसके बाद में homeopathy ही डॉक्टरों को सबसे योग लिया जाता है एक्सबर डॉक्टर से लखे जातें उसको एक पैथी जोड़ दिया गया है क्योंकि नहीं तो दुनिया क्या कोंगि इस इसे मैजिक रेमेदियेक्टर है यह तो जादू कर रहा है और जादू है नहीं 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 तुम हम उसके expert हैं लग बग आजकल तो नहीं दवाई हैं असी शोद ली हमने कि जब process के दर्मयानी ठीक हो जाता है पर उसको कहते है नहीं एक गंटे में मिठ गया यह मतमानना तो बाखी का process पूरा करवाना तो प्रोसेस कितने टाइम चलती है और क्या का तरना रहता है कि किसी का दिखाना दर्वाजा 10 गंटे से या 10 दिन से या 10 महने से या कई बर्सों से बंध है आप खोलोगे तो रहने जैसे बनाओगे ने तो कान की भी यही बात है कान को में ठीक करता हूं सुनने लाइक बनाता हूं सुनना बहुत बड़ी बात है पर सुन के समझना बहुत लाप बादेंधे का तरीका यह है कि उन्हीं चीज्चों का प्रिपेशन किया जाये तो हम लोग रिपीट ठ corners the house Voll often 깃ड़ इंस रिडिंग किरवाते इस पीत रापी श्रीम करते हैं ऍर निथ ते दो हम लोगों के बहरे मुंगे बच्चों को जब आठ वरसका, दस वरसका, पंदरा वरसका, बीस वरसका, पतास वरसका उन लेके आता है तब मैं का भी सुनवा तो धिया बुलवाने के लिए हमारे थेरापी का यूज करो तो आपका फरक पड़ेगा और फरक पड़ता है बेलकुर अच्छा दूतरी बात ये है कि कान के बारे में हम लोग क्या करते है आप मुझे कान दीजी मैं आपको झाजी मन देता हूँ पूरा का कान के सब्जीक में मेरा मानना यह है कि बहुत कुछ करना होता ही नहीं है तीन घंडे में पुरा प्रोसेस करके देते हैं फिर दवायां देते हैं उसके बाद में हम लोग जानव उसको एक unlimited unwanted guarantee देते हैं उसको guarantee वोड़ेंटी करें तो बेटा यह service है तुम घबराना मत बैरापन का इलाज करें नहीं है तुम वापीस हमारे पास ही आना चिंता मत करो हम हम बार-बार पैसे लेने अगर ठकने का काम नहीं करेंगे तो हमारा package जो है वह वैसे दिखने वन टैम package हमारा महंगा होता है 21,500 रुपिया दो पासपोर्टा के फोटो घर का एक व्यक्ति तीन गंटे का समय लेके आओ फिर treatment करवाओ treatment में फरक पड़े तो उसको हम समझाते आगे बढ़ाते हैं जिनको बिल्कुल 00 होता है उनको फिर तयार करते हैं छोड़ नहीं देते जिनको treatment भाग नहीं लेना हो तो उसको कहते भई कोई बात ही है treatment में आपका katora ऐसा होगा तो मैं पानी भरूँगा जब एक लग व्यक्ति ठीक होगे तो एक व्यक्ति कैसे ठी करने की लेकिन इन सब के बीच में किस किस प्रकार कौन सी टेकनिक का आप यूज करते हैं खास तोर पे कही बार लोगों को यह होता है कि दवाई अखाने से यह ठीक हो जाएगा कही लोगों को होता है कि operation या surgery करने पड़ेगी ठीक है तो यह सारी असमंज़ पेशन में हुआ हुआ है और उसी का मिश्यूज करते हैं डॉक्टर वो कहते हैं इससे not curable disease तो अमेरिका जा केनेडा जा जा जर्मनी जा मसीन लगाए operation करा वही लोग मेरे पास में आते हैं हम उसको कान में डालने की दवाई और खानी की दवाई से गंटे में सुनता हुआ करते हैं मै मैं आज ऐसी चैनल में यह कह रहा हूं उसका मतलब कितना बड़ा सत्य कह रहा हूं मतलब यह नहीं है कि कोई संसाया तक बाते हो रही है और मेरा मन है मैंने कई बार यूट्यूबर गूगल के ओपर उसको खुला कहा है कि राष्ट्र और विज्यानिकों का निया प्राभू आफेये नहीं बठ रही है कुछ किसी को पिडा नहीं है हम लोग कही दिन कहीं पर क्या होता है कि ऐसा होता है बैठे वे हैं। अचानक लोगाथे दुखी हो जाते है तो हम उनको ठीक करते हैं अब बताइए क्या करना चाहिए बिल्कुल अभी खास दोर पर लोगों को ये भी हमेशा मनवे सवाल उगता है कि अगर मानलो कि कोई एक चीज जो टेंपरररी बेज एफेक्टिव हो तो उसके बात क्या तो आप जो ट्रिट्मेंट देते हैं उसकी असर कित्गी लंबी रहते हैं अरे बात यह अरे बात यह यह पर्मानिक डिफेक्ट होता है जी जी मतलब हमारे विनोध भाई तो क्या करते है यह काम करते हैं मेरे साथ ही है क्या बढ़ीया क्या थे है कि ओ दरवाजा खुल गए चावीया अबके हाथ में घया फिर चाह डर वरा व्यक्तियदी दो घंटे तीन गंडे में गंटे बर में सुनने लगता है तो फिर वो क्यों नहीं सुनेगा सब्सक्राइब कोई भी आदमी बहरा वहरा खुशी ही नहीं होता है अच्छा एक और नहीं बात बताता हूं अज़ क्या होता है लोग सेटिफिट लेकाते हैं जादा देखें मेडिकल का ही काम है एम्स के सेटिफिट होते हैं एम्स में कहते हैं कानमा होल पड़ी गए उच्छे अभी एक बच्छा आया था उसने का तीन दिन तक इसकी शरीर की पूरी चेकिंग के और मैंने का कान में गड़ बरती तो शरीक बोला कि नहीं उन्हों चेक किया और रंत में क्या का बोला खुछ भी नहीं हो सकता तुम्हे काम करो मशीन लगवालो उप्रेशन करवालो तो वह बचाया एक अंटे में सुलना मैंने उसका वीडियो यूटूब डाल दिया है मैं तो यूटूब और गूगल तो बड़ा खुला आप जानते हैं उसमें जाए सत्या सत्य जो कहना कहो पर मेरी बाद सत्य तो लोग मानते हैं सारी बावतों को लेकर कहीना कही जिस प्रकार से आपने जो अपना अनुबह बताया और बहुत बड़ी बात यह दर्शक वित्रों की 50 साल आप समझ सकते हैं पचास साल यानी बहुत बड़ा पिरेड होगा पचास साल से आपका जो अनुबह है यानि कहीं लोगों को ठीक कि जब बड़े लंबे समय तक यह बिबारी चलती है तो लोग क्या करते हैं कि एक से जादा लोगों को कंसर्ट करते हैं सब लोग अलग लग कहता है तो तो इसे भी आपने देखे होगे तो उनको आप क्या गाइड़न से इनने चाहों कि अभी तो नहीं बात बताता हूँ यह तुने शादी निभाई है यह दवाई करता है पचाज बस बले भी दवाई दे रहा था आज भी दवाई दे रहा है तो मुझे मालूम पढ़ा कि यह प्रमान क्योंकि जब मेरे रंजर्शी हुई तो नक्की हो गया सर मैं टूर किया करता था उस समें मेरा अलग विजनस तो मेरा होबी सब्जेक कही नहीं जाता था मैं रस्ते में भी दवाई देता था अरे मैंने एरपोर्ट पर सिंगापूर एरपोर्ट पर अमेरिका में कैलडा में जहां भी गया खुले आम टीटमेंट करता हूं और मेरे पास में यह नहीं एक बिदम मना कि यह ऐसा है वैसा कुछ ही नहीं एक करती को सिंगापूर एरपोर्ट पर मैंने दवाई डालकर इसको ठीक कर दिया उसने का कि वा भाई वा क्या बात है क्या बात है कहने का मतलब यह सर कि किसी भी मेरा एक और मैं बहुत बड़ी बात कहना चाहता हूं कि बहुत बड़े होस्पिटल्स की सर किसी को बुखार हो गई है तो आप जाड़के नीचे भी बुखार्टी कर सकते हूं जाने कही ना कि कह सकते है कि जो नॉलेज की कमी है उनका गहर फाइदा उठाया जाता है और इनी को लेके उनी का आधार बनाके कही ना की डराया जाता है और उसके बाद लोग शायद सर्थी को शर्दी हो गई है और यदि मजम के लोग क्या तो दॉक्तर कहता है इसकी चेकिंग रहा हुँ तो लोग जेटिक चेक पर आ जाते है जीन्स पर अरह सी, सर्दी में jeanls क्या करेगा विल्कुल विल्कॉल खैर कोई बात नहीं है होमिपटि बेज दवाईया साहथ में होने से मुझे बहुत सहरा मिलता है और बहुती ज्यादा मतलब सपोर्ड द्रहा है पत्नी श्रीक आपको मिलता है कि परोशियों का बड़ा सही होगा उनका अभार मानता हूं कि वह लोग टॉलरेट कर रहे हैं यह बहुत बड़ा सहभागी बनना बहुत बड़ी अच्छी चीज़ निमित बनना और बड़ा अच्छा लगा यह सुनके कि बहुत सारे अच्छे बच्चे जो सिर्फ इस इसको यह मान रहे थी कि इसका इलाज मुंकिन नहीं है बहुत सारे लोगों का आपने इलाज किया और कहीं ना कहीं यह प्रूव किया कि सुनने की जो शमताय वो बढ़ सकती है मैं कुछ एक्जम्पल देना चाहता हूं मॉंबई का एक जवान लड़का जो इंजीनियर और ऑफीसर होगा उसका फोन आया कि सर मेरा सड़न कान बंद हो गया है मुझे तीस स्ट्रेट की इंजक्शन देने के बाद में बत्तर हो गई है तो मेरा यह पहलो परियोग था कि म मैंने अभी तक बहुत बड़ी या इलाज किया तो आजा तो हम्मत करके आगया हमने एक गंटे की टीटमेंट की एक गंटे में सुनने लगा तब उसने जो वीडियो दिया वो मारमिक था उसने का कि सर दुनिया क्या कर रही है मालूम नहीं है मुझे क्यों इंजक्शन दिय यह बच्चा कुछ बच्चे तुरंट बोलने लगते तो मैंने समझा हूँ कि तुरंट कैसे बोल सकते में उनको पूछता हूँ इसका मतलब पार्शल ही थोड़ा-थोड़ा सुनती थे वो जी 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 तभी बोल सकते हैं सर बिलकुल बिलकुल वो जो डॉक्टर तो क्या कर प्रूब किया है और एक बहुत बड़ा आशिरवाद उन बच्चों के लिए भी है जो बच्पन से कहिना की इस पड़कार का सामना कर रहे है अगे के समय में आप जो यह लोगों की सुनने की शमताय बढ़ा रहे हो उसमें और सफलता हासिल करो और लोगों के लिए एक आश कर देफनेस इस इंप्रूबेबल डिए बह्रापन मीड सकता है उन्ने की शमताय बढ़ सकती है हमारे लोग बना हुआ है कि यू कैनोट क्लेम कि यू विल क्योर देफनेस बीकुल बैकुल अरे मैंने का बही क्लेम नहीं कर रहे हैं लोगों लोगों क्रीटमेट कर रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल और वहाँ पर वही पर तो सब्सक्राइब कर रहा है तो सबसे पहले सुनने की जरूरत है कि यह क्योरे बोले तो सौ बात की एक बात सामने आई कि सबसे पहले उनी लोगों को सुनने की आवश्यक्ता है जो सुन सकते कि यह बिमारी संभाव है और इस बिमारी का इलाज मुम्किन है आशा रखते आप सब को यह एपिसोड पसंद आओगा अगले एपिसोड में दिखाएंगे कि और किस प्रकार से प्रमिंट सुराना अपने अनुबह से लोग साथ आप सब जुड़ गए को खुब धनेवाद नमस्कार